बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to classic kitchen. आज मैं आपसे बहुत ही अमेजिंग सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ crispy fried fish की। ये बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही डिलीशियस तैयार होती है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आप सेहत के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये सेहत के लिए भी बहुत ही मुफीद है और ये गर्मियों के मुकाबले में सर्दियों में ज़्यादा शौक़ से खाई जाती है। तो इसलिए मैंने सोचा क्यों ना आपसे इसकी रेसिपी शेयर की जाए। तो एक मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ।
तो ये देखिए अंदर से कितनी सॉफ्ट और जूसी बनी है ये, ये देख सकते हैं आप। और बाहर से देखिए इसकी कोटिंग कितनी खस्ता और क्रिस्पी बनी है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए रेसिपी की तरफ चलते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो सबसे पहले हम फ़िश की मैरिनेशन कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने एक चाय का चम्मच लिया है काली मिर्च का पाउडर, चीनी लिए मैंने एक चाय का चम्मच, नमक इसमें जाएगा हस्बे ज़ायका
और लेमन जूस इसमें लिया मैंने दो खाने के चम्मच।
अब इन तमाम चीज़ों को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। आधा किलो यहाँ पर मैंने बोनलेस फ़िश ली है, जिसको इस तरीके से मैंने लंबाई में कटवा लिया था। ग्राम्स में देखें तो ये 500 ग्राम्स बनती है। तो ये इसमें मैं डाल दूँगी और इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी। बहुत अच्छे से हमने इसको मिक्स करना है। मिक्स ये हो गया है। अब इसको मैं मैरिनेट होने के लिए आधे घंटे के लिए छोड़ दूँगी। तो आइए अब बटर मिल्क बना लेते हैं। तो उसके लिए मैंने आधा कप दूध लिया है, उसके अंदर एक चाय का चम्मच मैं डालूँगी सफ़ेद सिरके का। मिक्स कर लूँगी इसको मैं। उसके बाद इसको मैं 10 से 15 मिनट के लिए रख दूँगी।
तो अब कोटिंग की तैयारी कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने एक कप मैदा लिया है, दो खाने का चम्मच इसमें मैंने डाले हैं कॉर्नफ्लोर के,
एक खाने का चम्मच इसमें मैंने काली मिर्चों का ऐड किया है, पेपरिका पाउडर डाला है इसमें एक चाय का चम्मच, लहसुन पाउडर जाएगा इसमें एक चाय का चम्मच, ऑरिगेनो जाएगा एक चाय का चम्मच और नमक इसमें मैंने शामिल किया है हस्ब ज़रूरत। अब इन तमाम चीज़ों को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी।
तो अब इसमें एक चाय का चम्मच चिकन पाउडर ऐड करूँगी मैं। इसको भी मैं मिक्स कर लूँगी। तो बटर मिल्क हमारा अब रेडी है। इसके अंदर अब मैं एक अंडा शामिल करूँगी और अच्छे से इसको मैं फेंट लूँगी। तो बटर मिल्क हमारा बिल्कुल रेडी है। Fish भी हमारी मैरिनेट हो चुकी है और सूखा मैदा जो हमने तैयार किया था कोटिंग के लिए वो भी रेडी है। तो आइए अब हम इसकी कोटिंग कर लेते हैं fish की। तो सबसे पहले मैंने fish को बटर मिल्क में डिप किया है। उसके बाद जो हमने ड्राई मिक्सचर तैयार किया था मैदे का, उसके अंदर मैं fish को डालूँगी और इसको इस तरीके से दबा दबा के इसकी कोटिंग कर दूँगी मैदे की। उसके बाद इसको मैं थोड़ा सा झाड़ लूँगी ताकि इसका एक्सेस मैदा जो है वो निकल जाए। उसके बाद दोबारा से इसको मैं बटर मिल्क में डिप करूँगी और उसके बाद दोबारा से इसको सूखे मैदे में कोट कर दूँगी। तो ये देखिए, इस तरीके से दबा के और घुमा घुमा के मैं इसको लगा रही हूँ, इसकी कोटिंग कर रही हूँ। तो ये देखिए, बिल्कुल रेडी है ये फ्राई के लिए। दो दफ़ा इसको कोट करना काफ़ी होता है, लेकिन अगर आपको ज़्यादा क्रिस्पी चाहिए तो आप इसको तीन दफ़ा भी कर सकते हैं। तो ये मैं आपको तीन दफ़ा इसको कोट करके दिखाती हूँ। पहले मैंने इसको बटर मिल्क में डिप किया है, उसके बाद मैं इसको सूखे मैदे में डालूँगी। अच्छे से प्रेस करके इसको मैं इसकी कोटिंग करूँगी मैदे में। उसके बाद दोबारा से इसको बटर मिल्क में डालूँगी, दोबारा मैदे में। ये देखिए, इस तरीके से दबा दबा कर मैं इसकी कोटिंग कर रही हूँ। एक्सेस झाड़ लूँगी। उसके बाद दोबारा से बटर मिल्क में डिप किया है मैंने और दोबारा से सूखे मैदे में इसको मैं कोट कर रही हूँ। तो ये देखिए किस तरीके से मैं इसको लगा रही हूँ।
टोटली ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कितना क्रिस्पी पसंद है। आपको जितना क्रिस्पी पसंद है आप उस हिसाब से इसकी कोटिंग कर लें। तो ये देखिए कितना अच्छा क्रम्स बना है इसका।
तो इसी तरीके से तमाम fish को मैं कोट कर लूँगी। उसके बाद मैं आपको फ्राई करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया, उसमें ऑयल गर्म हो चुका है। अब इसमें एक एक करके मैं fish डाल दूँगी।
और इसको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर
एक मिनट तक आपने फ़िश को बिल्कुल भी टच नहीं करना, उसके बाद आपने इसको पलटना है। और मीडियम फ्लेम में मैंने इसको फ्राई किया है और ताकि ये अंदर से और ऊपर से अच्छे से पक जाए। तो ये देखिए बहुत अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। अब मैं इसको निकाल लूँगी और इसी तरीके से मैं बाकी की भी फ़िश फ्राई कर लूँगी।
तो देखिए बाकी की भी फ़िश फ्राई हो गई है। आइए मैं इसको आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही टेस्टी फ़िश फ्राई बनके तैयार है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सर्दियों के मौसम में फ़िश खाना बहुत अच्छा लगता है, तो आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके मुझे इसका फ़ीडबैक दीजिएगा।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर पहली दफ़ा मेरे चैनल पे आए हैं तो काइंडली इसको सब्सक्राइब भी कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।